नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Shukla आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को जानकारी देने वाला हूं कि KCC यानी kisan credit card में कितना ब्याज पड़ता है। दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आज की इस वीडियो को आप लोग इसकी बिल्कुल मत कीजिएगा, आप लोगों को इस वीडियो को पूरा जरूर देखना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आप लोगों को जानकारी न होने की वजह से, जानकारी के अभाव में आप लोग ज़्यादा ब्याज देते हैं और जब आप लोगों को ज़्यादा ब्याज पड़ता है तब आप लोग इसका आरोप बैंक के ऊपर लगाते हैं कि बैंक ने हमसे ज़्यादा ब्याज चार्ज किया है। क्योंकि दोस्तों आप लोग सामान्यतः एक ही बात सुनते हैं कि KCC यानी kisan credit card पर आपको रुपए तीन लाख तक का लोन चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर मिल जाता है। लेकिन दोस्तों जब आप लोग बैंक में पैसा जमा करने जाते हैं तब आपको ज़्यादा ब्याज देना होता है और जब आप कैलकुलेट करते हैं तब आपको लगता है तो दस परसेंट हो गया, ग्यारह परसेंट हो गया, फिर बारह परसेंट हो गया, तब आप ये आरोप बैंक के ऊपर लगाते हैं कि बैंक ने हमसे ज़्यादा ब्याज चार्ज किया है। लेकिन दोस्तों KCC की जो नियम शर्तें हैं अगर आप उन्हें पूरा नहीं करते हैं तब दोस्तों निश्चित ही आपको कब चार से चौदह परसेंट ब्याज हो जाता है इसकी जानकारी आप लोगों को नहीं हो पाती है। तो दोस्तों आप लोगों को इस वीडियो को पूरा जरूर देखना चाहिए। अगर आप लोग इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो दोस्तों सारे कन्फ्यूजन आपके दिमाग से दूर हो जाएंगे कि KCC पर कब और कितना ब्याज पड़ता है। क्योंकि दोस्तों KCC एक ऐसा खाता होता है कि जैसे जैसे इसका टाइम बढ़ता जाएगा वैसे वैसे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी ब्याज दर होती है वो बढ़ती जाती है। तो इसलिए आप लोगों को मैं बताने वाला हूं कि कितने टाइम से लेकर के कितने टाइम तक आपको चार प्रतिशत ब्याज पड़ता है, उसके बाद कितने टाइम से लेकर के कितने टाइम तक आपको साढ़े दस प्रतिशत ब्याज पड़ता है और उसके बाद कितने टाइम से लेकर के कितने टाइम तक आपको साढ़े तेरह या चौदह परसेंट ब्याज पे करना होता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को विस्तार से जानकारी देने वाला हूं कि आखिर KCC यानी kisan credit card में आप लोगों को कितना ब्याज देना पड़ता है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि दोस्तों मैंने हाल ही में अपना एक दूसरा youtube channel स्टार्ट किया है जिसका नाम है A to Z tech information. दोस्तों उस चैनल का लिंक मैं आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दोस्तों आप लोग हमारे उस चैनल पर एक बार विजिट जरूर कीजिएगा। अगर आप लोगों को हमारे उस चैनल के वीडियोज पसंद आते हैं तो प्लीज़ आप लोग उस चैनल को भी अपना प्यार जरूर दीजिएगा। आशा करता हूं आप लोग हमारे उस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करेंगे, क्योंकि दोस्तों उस चैनल पर मैं आप लोगों के लिए ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड जो भी वीडियो होते हैं, साथ ही दोस्तों टेक के जो भी वीडियोज होते हैं, और साथ ही दोस्तों अगर आप एक यूट्यूबर बनना चाहते हैं, यूट्यूब पर चैनल बना करके किस तरह से आप यूट्यूब से पैसे कमा सकते हैं, दोस्तों इस टाइप के मैं सभी वीडियो उस चैनल पर अपलोड करता हूँ। तो दोस्तों एक बार आप सभी लोग हमारे उस चैनल पर विजिट जरूर कीजिएगा। आप लोगों को अगर वीडियोज पसंद आते हैं तब दोस्तों हमारे उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों KCC से जुड़ी एक बात हम लोग अक्सर सुनते हैं कि KCC यानी kisan credit card से हमें तीन लाख रुपए तक का लोन चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर बैंकों से मिल जाता है। दोस्तों बात बिल्कुल सच है कि आपको रुपए तीन लाख तक का लोन चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर बैंकों से मिल जाता है, लेकिन दोस्तों इसमें कुछ नियम और शर्तें हैं बैंकों की जो कि आरबीआई के द्वारा बनाई गई हैं। अगर आप उन नियम और शर्तों को पूरा नहीं करते हैं तब दोस्तों आपको कब चार से चौदह परसेंट ब्याज देना पड़ जाएगा, इसका आकलन आप लोग नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कब आपको चार प्रतिशत ब्याज पड़ता है, उसके लिए क्या नियम और शर्तों को आपको पूरा करना होता है, साथ ही दोस्तों आपको कब चौदह परसेंट ब्याज भी देना पड़ सकता है, इसके विषय में भी मैं आप लोगों को जानकारी दे देता हूं। दोस्तों एक बात आप लोगों को अच्छी तरह से समझ लेनी चाहिए कि KCC यानी kisan credit card का लोन देश का कोई भी बैंक आपको सात प्रतिशत से कम ब्याज दर पर नहीं देता है।
कुल मिलाकर के आप किसी भी बैंक से अगर kisan credit card बनवाते हैं तब दोस्तों उस पर बैंक जो ब्याज इंटरेस्ट चार्ज करता है वो सात प्रतिशत ब्याज वार्षिक होता है। अब दोस्तों क्या होता है कि अगर आप बैंक से लिया हुआ पैसा एक वर्ष के अंदर बैंक को वापस कर देते हैं ब्याज समेत, तब दोस्तों आपको सरकार के द्वारा तीन परसेंट की subsidy मिल जाती है। और जब वो तीन परसेंट की subsidy आपके उसी kcc खाते में जमा हो जाती है तब दोस्तों आपको तीन परसेंट का सबवेंशन मिल जाता है, यानी तब आपको चार प्रतिशत ब्याज ही देना पड़ता है। तो कुल मिलाकर के ये बात आपको अच्छी तरह से समझ लेना है कि देश का कोई भी बैंक आपको kcc loan सात प्रतिशत से कम ब्याज दर पर नहीं देता है। सात प्रतिशत ब्याज आपको देना होता है और उसके बाद जब मार्च का महीना आता है उस मार्च महीने में सरकार के द्वारा आपको तीन परसेंट की subsidy मिल जाती है। अगर आपने अपने खाते को सही चलाया है, आपने अपने खाते में समय से पैसा जमा किया है, तब आपको ये subsidy मिल जाती है। वहीं दोस्तों अगर आप बैंक से लिया हुआ पैसा एक वर्ष के अंदर बैंक को वापस नहीं करते हैं उस दशा में आपको सरकार के द्वारा कोई भी subsidy नहीं दी जाती है, यानी तब आपको सात प्रतिशत ब्याज देना होगा अपने kcc खाते पर। वहीं दोस्तों अगर आप बैंक से लिया हुआ पैसा दो वर्ष तक बैंक को वापस नहीं करते हैं तब दोस्तों आपके ऊपर जो rate of interest bank charge करता है वो होता है साढ़े दस परसेंट। अगर आप दो वर्ष तक पैसा अपने पास रखते हैं, बैंक को वापस नहीं करते हैं, उस दशा में आपके ऊपर साढ़े दस परसेंट ब्याज चार्ज किया जाता है। वहीं दोस्तों अगर आप बैंक से लिया हुआ पैसा दो साल तीन महीने में भी बैंक को वापस नहीं करते हैं तब दोस्तों आपका खाता डाइवर्जेंट सूची में आ जाता है। दोस्तों डाइवर्जेंट सूची वो होती है कि आपका खाता अब Npa में आने वाला है, यानी अगले तीन महीने में आपका जो खाता है वो Npa में चला जाएगा। तब बैंक आपको सूचना देता है, आपको नोटिस भेजता है, लेकिन दोस्तों अभी जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो वही रहता है, वो बढ़ता नहीं है। लेकिन दोस्तों जैसे ही ढाई साल पूरे हो जाते हैं, यानी दो दशमलव छः वर्ष पूरे हो जाते हैं, यानी दो साल छः महीने का समय पूरा हो जाता है, तब भी आप बैंक को पैसा वापस नहीं करते हैं, उस दशा में आपका खाता Npa हो जाता है। Npa मतलब नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। मैंने इस पर पहले ही वीडियो बना रखा है कि kcc खाता Npa कब होता है, उसमें आपको कौन-कौन से नुकसान होते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे उस वीडियो को नहीं देखा है दोस्तों, हमारा बहुत ही पॉपुलर वीडियो है वो, लिंक मैं आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप हमारे उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों जब आपका kcc खाता Npa हो जाता है तब आपको कई सारे नुकसान झेलने पड़ते हैं, लेकिन दोस्तों आपकी जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होती है वो साढ़े दस परसेंट से बढ़कर के साढ़े बारह परसेंट हो जाती है। तो कुल मिलाकर के दोस्तों जहां आपको ब्याज चार परसेंट पड़ता था वार्षिक, अब वहां पर आपको तीन गुने से ज़्यादा यानी साढ़े बारह प्रतिशत ब्याज वार्षिक देना पड़ रहा है। और दोस्तों ये जो ब्याज दर होती है साढ़े बारह से साढ़े तेरह या चौदह, कई केसेस में ऐसा भी होता है कि कई खातों में जो ब्याज दर होती है वो साढ़े बारह से साढ़े तेरह या चौदह परसेंट तक भी चार्ज होने लगता है। तो कुल मिलाकर के दोस्तों आपको अपने kcc खाते को एक वर्ष के अंदर पैसा जमा करके रिन्यू कराते रहना है ताकि आपकी जो ब्याज दर है वो चार प्रतिशत वार्षिक बनी रहे। वहीं दोस्तों अगर आप दो साल, ढाई साल, तीन साल का समय व्यतीत कर देते हैं, उस स्थिति में क्या होता है कि आपकी सिबिल भी खराब हो जाती है और आपका खाता Npa हो जाता है। दोस्तों जब आपका खाता Npa हो जाता है तो कब चार से चौदह परसेंट ब्याज पहुंच जाता है आप लोग फिर आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाती है उसे भर पाना, उसे वापस कर पाना, क्योंकि दोस्तों जहां आपको चार परसेंट ब्याज वार्षिक पड़ता था अब वो साढ़े बारह परसेंट या साढ़े तेरह परसेंट हो गया। साथ ही दोस्तों कई एक्स्ट्रा चार्जेस होते हैं, जब बैंक आपको नोटिस भेजता है उसका भी चार्ज आपको देना होता है। बैंक अगर आपके खाते में आरसी जारी करता है तब दोस्तों उसका कलेक्शन चार्ज भी आपको ही देना होता है। तो दोस्तों कई सारे नुकसान होते हैं जो आपको झेलने पड़ते हैं। कुल मिलाकर दोस्तों kcc खाते में जैसे जैसे समय बढ़ता जाता है वैसे वैसे रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी ब्याज दर बढ़ती जाती है। तो इसलिए दोस्तों आपको अधिकतम एक वर्ष के अंदर अपने kcc खाते को जमा निकासी करके रिन्यू कर लेना है, तभी आपको इसका बेनिफिट मिल पाएगा, तभी आप इसका फायदा उठा पाएंगे। अदरवाइज अगर आप एक वर्ष से ऊपर समय ले लेते हैं, दो वर्ष का समय ले लेते हैं, ढाई वर्ष का समय ले लेते हैं, उस स्थिति में आपको बहुत ज़्यादा kcc खाते पर ब्याज देना पड़ेगा। तब आप लोग क्या करते हैं कि आरोप बैंक के ऊपर लगाते हैं कि बैंक ने हमसे कहा था चार प्रतिशत ब्याज वार्षिक पड़ेगा, अब ये मुझे बारह परसेंट या तेरह परसेंट ब्याज देना पड़ रहा है। तो दोस्तों इसमें आपकी गलती है, आपकी गलती की वजह से आपका खाता खराब हुआ है, आपकी गलती की वजह से आपको तीन गुना ब्याज देना पड़ रहा है। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा जानकारी आपको कैसी लगी। अगर जानकारी आपको पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल पर नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।